यकीन मानिए ये इंटरनेट की दुनिया जहां बड़ी कमाल की है उतनी ही खौफनाक है जिहां इसका कोई गलत इस्तमाल भी कर सकता है और अक्सर लोग करते भी है और सीरेल ये है चाहते में अब इसी इंटरनेट के जो खौफनाक साइड है उसका शिकार होने जा रहे है रू तुम्हें मुझसे शादी करना क्या है अब बेसीरेल के बाहर के लोगों के बारे में तो नहीं पता लेकिन हां सीरेल में जो लोग काम करते हैं वो शादी करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं अब रूद्राक्ष खुराना को ही ले लीजिए उसकी डिमांड कुछ ऐसी बढ़ गई है कि सीरल में अभी-अभी आई सानिया उससे शादी करना चाहती है अब ये तो वही बात होई ना जान पहचान और शादी करेगी वो भी एक डील के साथ अब जैसा कि हम जानते हैं कि रूद्राक्ष इन दिनों सारांश को ढूंड रहा है और सानिया ने कह दिया है कि सारांश के बारे में वो तभी information देगी जब रूद्राक्ष उससे शादी कर मैंने अक्चली उसको बोला कि आपने देखा होगा एपिसोड में कि वो आहाना और सारांश को ढूंड रहा है और मैंने उसको बोला कि मेरे पास उन दोनों की सारे information है बट अगर उसको information चाहिए तो उससे मुझसे शादी करने पड़ेगी तो उसने बहुत सोचा सोचा बट फाइनली उसने हाँ बोल दिया बिकर्स वो अपने बच्चे से इतना प्यार करता है तो यही चीज़ है और मेरा कुछ और मकसद है वो मैं अभी आप लोगों को reveal नहीं कर सकती और अब जैसा की रुद्राक्ष के पास कोई option नहीं है उसे हाँ कहना ही पड़ेगा अब रुद्राक्ष को जैसे फसा रही है ना सानिया इसका पूरा वीडियो भी बन रहा है और ये वीडियो ज़रा देखिए कौन बना रहा है चाचा जी अब चाचा जी क्या करेंगे ये वीडियो प्रिशा को दिखाएंगे जिससे प्रिशा को गलत फहमी हो जाए और फिर वो अर्मान से शादी कर ले लेकिन यहाँ पर तो चाचा जी ये नहीं जानते है कि ये मोहतरमा प्रिशा से ही बदला लेने आई है हो नहो सानिया का कनेक अर्मान के साथ जरूर है हिम मुंबई से कलीम सल्मानी के साथ एबिपी न्यूज रिपॉर्ट एबिपी न्यूज आपको रखे आगे